जय हिंद साथियों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे से होंगे। स्वागत है एक और इम्पॉर्टेंट वीडियोस में, और हम यहाँ जानेंगे शिक्षा के अभिकरण, एजेंसीज ऑफ एजुकेशन से, यानी कि शिक्षा के अभिकरण क्या होता है। और इस वीडियो में हम पॉइंट आउट करेंगे एक्टिव यानी कि सक्रिय अभिकरण, पैसिव निष्क्रिय अभिकरण, और मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चों आपके एग्जाम्स में जो कई बार पूछा जाता है वो है फॉर्मल एजेंसीज, इनफॉर्मल एजेंसीज और नॉन फॉर्मल एजेंसीज, यानी कि औपचारिक अभिकरण, अनौपचारिक अभिकरण और निरौपचारिक अभिकरण। तो बिना किसी देरी के दोस्तों आइए हम शुरू करते हैं और जानते हैं सबसे पहले कि ये अभिकरण क्या होता है। तो स्वागत है आपका इस वीडियो में दोस्तों।
दोस्तों सबसे पहले समझेंगे कि शिक्षा अभिकरण का अर्थ क्या होता है। What exactly the mean of education agencies. दोस्तों ये एजेंसीज को इंग्लिश में कहते हैं एजेंसी। अभिकरण या साधन अंग्रेजी शब्द के एजेंसीज से बना है। और एजेंसी में आपसे पूछूं, आपने अक्सर सुना होगा बाइक की एजेंसी, कार की एजेंसी, ट्रैक्टर की एजेंसी। वास्तव में इन एजेंसियों का काम क्या होता है? ये एजेंसियों का काम ही होता है कि वो चीज़ें प्रोवाइड करना, मतलब वो एक स्थान है जहाँ पे वो चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। जैसे बाइक की एजेंसी में आपको बाइक मिल जाएगा, ट्रैक्टर की एजेंसी में आपको ट्रैक्टर मिल जाएगा। तो ये सारी एजेंसी क्या होती है? वास्तव में एजेंसियाँ वो जगह या वो स्थान या वो साधन होती हैं जिसके माध्यम से आपको वो वस्तु मिलती है। तो अगर हम यहाँ पे बात करें कि शिक्षा अभिकरण यानी कि एजुकेशनल एजेंसीज़ का क्या मतलब होगा, एजुकेशनल एजेंसीज़ का मतलब होगा कि वो स्थान जहाँ पे आपको शिक्षा प्राप्त होता है, वो एजेंसीज हो गई। बिल्कुल। अब आइए अब आपको इसको थोड़ा किताबी भाषा में देखते हैं। अभिकरण या साधन अंग्रेजी शब्द के एजेंसी का रूपांतरण है। एजेंसी का अर्थ एजेंट का कार्य, आपको पता ना वहाँ पे एजेंट होते हैं। हम एजेंट से हमारा तात्पर्य व्यक्ति या वस्तु होता है जो कोई कार्य करता है या प्रभाव डालता है। अतः शिक्षा के अभिकरण ये तत्व के करण स्थान या संस्थाएं हैं जो बालक को शैक्षिक प्रभाव डालते हैं। मतलब एजुकेशनल एजेंसीज या शिक्षा अभिकरण वो क्या हैं? वह तत्व हैं, कारण है, स्थान है, संस्थाएं हैं जो बालक पर शैक्षिक प्रभाव डालते हैं, यानी कि बच्चों को शिक्षित करते हैं। अब आइए, अब यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा बी डी भाटिया ने क्या लिखा है। बी डी भाटिया ने बहुत अच्छा और सिंपल शब्दों में इन्होंने परिभाषा लिखा है कि समाज ने शिक्षा के कार्य को करने के लिए अनिल विशिष्ट संस्थाएं, विशिष्ट का मतलब स्पेशल एजेंसीज, स्पेशल इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, तो विशिष्ट संस्थाओं का विकास किया। इन्हीं संस्थाओं को हम क्या कहते हैं बच्चों? शिक्षा के अभिकरण कहते हैं। बस यहीं तक बात खत्म हो गई। तो शिक्षा के अभिकरण में आपने क्या देखा? शिक्षा के अभिकरण में आपने जाना कि वह विशिष्ट संस्थाएं जो शैक्षिक प्रभाव डालती हैं, या फिर वह विशिष्ट संस्थाएं, या फिर वो इंग्लिश में कहते हैं those special institute which provides us education is known as the एजेंसीज ऑफ एजुकेशन यानी कि वो विशिष्ट शिक्षण संस्थाएं जो शिक्षा हमें देती हैं शैक्षिक अभिकरण कहलाती हैं। बात समझ में आ गई। अब आइए ये कितने प्रकार की होती है इसको जानना बड़ा बहुत ही ज़रूरी है। अगर हम इनका वर्गीकरण करें, अगर हम इनकी क्लासिफिकेशंस करें तो ये बहुत ही ज़रूरी है करना। तो यहाँ पे कुछ एजेंसीज ऐसी होती हैं ये जो कि सक्रिय होती है, मतलब इसको इंग्लिश में कहते हैं एक्टिव होती है। अब यहाँ पे ये शैक्षिक अभिकरण एक ही तरह के नहीं होती, इन्हें दो दृष्टिकोण दो दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। एक दृष्टिकोण से शैक्षिक अभिकरण निम्नलिखित दो भागों में बांटा गया है। क्या है बच्चों? पहला सक्रिय अभिकरण। अब आप यहाँ पे देखेंगे मतलब वो इंस्टीट्यूट यानी वो संस्थान या स्थान जहाँ पे दोनों व्यक्ति क्या हो बच्चों, एक्टिव है। जैसे मान लीजिए ये वो व्यक्ति हो गए जिनको शिक्षा प्राप्त करना है और ये वो व्यक्ति हैं जो शिक्षा दे रहे हैं, ठीक है। तो दोनों एक्टिव हैं, दोनों एक दूसरे के सामने हैं, दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं। जैसे आपका स्कूल हो गया, कॉलेज हो गया, तो वहाँ पे क्या होता है, सक्रिय होता है, ठीक है। और निष्क्रिय की बात करें, क्या ज़रूरी है कि आप शिक्षा किसी अध्यापक से ही प्राप्त करेंगे विद्यालय में जाके? आप किसी चीज़ को शिक्षा स्वयं किताब से भी तो प्राप्त कर सकते हैं। आप हो सकता है कि समाचार पत्र पढ़ लें, हो सकता है कि आप रेडियो सुन के, तो रेडियो में आप केवल सुन रहे हैं, आप उसको पूछ नहीं पाएंगे। हो सकता है आप फिल्म फिल्म देख के आपको कुछ शिक्षा प्राप्त हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो एक व्यक्ति तो सक्रिय है लेकिन दूसरा व्यक्ति निष्क्रिय है, उसे बस सुनना होता है, ठीक है। तो इस प्रकार के अभिकरण को हम निष्क्रिय अभिकरण कहते हैं। अब आइए ज़रा किताबी लैंग्वेज में देख लेते हैं। सक्रिय अभिकरण प्रायः यह प्रयत्न करते हैं कि सामाजिक विकास पर नियंत्रण कर ले और इससे निश्चित दिशा प्रदान कर दे। सक्रिय अभिकरण में विद्यार्थी तथा शिक्षक के मध्य प्रत्यक्ष रूप से अंतःक्रिया होती है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताने की बात कर रहा था वो यही है कि सक्रिय अभिकरण में विद्यार्थी तथा शिक्षक के प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष रूप से अंतःक्रिया होती है। इसमें शिक्षार्थी तथा शिक्षक दोनों एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं और स्वयं भी एक दूसरे से प्रभावित होते हैं। अब आइए, विद्यालय, परिवार, समाज, राज्य, धर्म आदि ये क्या है बच्चों, सक्रिय हैं। समझ में आ गई बात। ठीक उसी प्रकार से अगर हम यहाँ पे बात कर लें कि निष्क्रिय अभिकरण मतलब छात्रों पर तो प्रभाव डालते हैं तथा उनके सीखने को प्रभावित करते हैं, पर बदले में उन छात्र से स्वयं नहीं प्रभावित होते हैं, ठीक है। इस तरह यह प्रभाव एक ही ओर से पड़ता है। जैसे समाचार पत्र, समाचार पत्र बालक पर प्रभाव डालेगा लेकिन बालक का अपना प्रभाव समाचार पत्र पर नहीं पड़ेगा। फिल्म, टेलीविज़न, रेडियो, प्रेस आदि निष्क्रिय अभिकरणों के रूप में प्रस्तुत होता है, ठीक है दोस्तों। पर बाद में चलकर जनमत से ये भी प्रभावित हो जाते हैं, अतः शैक्षिक अभिकरण को सक्रिय तथा निष्क्रिय रूप से नितांत पृथक समझना उचित नहीं है। ये पुरानी बात हो गई। हाँ, बाद में अब ऐसी टेक्नोलॉजीज आ गए जहाँ पे अपने रीडर्स और व्यूअर्स भी अपना पॉइंट रख लेते हैं, ठीक है। तो बात यह हो गई निष्क्रिय और सक्रिय की।
इसको कहते हैं एक्टिव, इसको कहते हैं पैसिव। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका जो क्लासिफिकेशन है वो ये है बच्चों, औपचारिक अभिकरण। औपचारिक अभिकरण क्या होता है और नि और, और अनौपचारिक अभिकरण क्या होता है, ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, इसको समझते हैं। तो चलिए यहाँ देखेंगे आप, लिखा है आपको एक अन्य दृष्टिकोण से अभिकरणों का वर्गीकरण होता है। इस दृष्टिकोण से शैक्षिक अभिकरण जो होते हैं बच्चों, वह अ-, अभिकरण औपचारिक तथा अनौपचारिक रूप से वर्गीकृत होते हैं। अब आइए इसको बस समझ जाइए, बहुत ही ध्यान से समझना पड़ेगा। औपचारिक अभिकरण क्या होता है? औपचारिक अभिकरण आप इसको देखिए, इसको क्या कहते हैं बच्चों, अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा। औपचारिक शिक्षा, शिक्षा वह शिक्षा है जो एक निश्चित स्थान पर निश्चित लोगों के द्वारा निश्चित पाठ्यक्रम तथा निश्चित समय में संपन्न की जाती है, उसे औपचारिक शिक्षा कहते हैं। अब इसको समझिए, निश्चित स्थान, आप स्कूल में पढ़ने जाते हैं तो वह स्थान क्या है, निश्चित है कि आप स्कूल जाते हैं। निश्चित लोग, आपके शिक्षक भी, आपके टीचर भी निश्चित है के द्वारा निश्चित पाठ्यक्रम, आपका syllabus और पाठ्यक्रम भी निश्चित है तथा निश्चित समय में, जैसे आपका b.Ed 2 साल में कंप्लीट होना है, निश्चित समय में दी जाती है। इस शिक्षा को क्या कहते हैं बच्चों, औपचारिक शिक्षा कहते हैं। मतलब जहाँ पे पढ़ाने वाला, पढ़ा, पढ़ाने वाले के जगह, पाठ्यक्रम और समय सारे निश्चित हो, उसको हम कहते हैं औपचारिक शिक्षा। इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल कौन सा है कि छात्रों का स्कूल में जाके पढ़ना, ठीक है। हम संस्थाओं की बात कर लेते हैं। औपचारिक शिक्षा के संस्थान कौन है बच्चों? औपचारिक शिक्षा का मुख्य स्थान विद्यालय परिसर है, पुस्तकालय है, चित्र भवन है, ये सब क्या है, औपचारिक शिक्षा के संस्थान है। अब अनौप-, अनौपचारिक क्या होगा बच्चों? अनौपचारिक देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वह शिक्षा, बच्चों ध्यान देखना, अनौपचारिक शिक्षा एक मुक्त शिक्षा प्रणाली है। इस प्रकार के शिक्षा प्रणाली में शिक्षक, परीक्षा, पाठ्यक्रम, समय तालिका कोई निश्चित इत्यादि नहीं होता। यहाँ पे कोई निश्चित नहीं होता, बच्चे कहीं भी स्वतंत्र रूप से शिक्षा को ग्रहण कर सकते हैं। इस प्रकार शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा कहलाती है। मैं एग्जाम्पल देता हूँ आपको। जैसे मान लीजिए आप चिड़ियाघर में गए, ठीक है, तो आपने चिड़ियाघर में कई तरह के, अ, पशु पक्षी देखे, आपने देखा कि वो कैसे रहते हैं, वो कैसे खाते पीते हैं, उनका आकार कैसे होता है, वो चलते कैसे हैं। वास्तव में यहाँ पे आपको कोई सिखाने वाला नहीं है, कोई एक व्यक्ति नहीं है। और बात स्थान की करें तो आप किसी भी चिड़ियाघर के में जा सकते हैं, ठीक है। तो ये, ये वाली संस्था क्या होगी, वो अनौपचारिक शिक्षा, वहाँ से प्राप्त क्या होगी, अनौपचारिक शिक्षा। आप आस पड़ोस में देखते हैं, जैसे आपने देखा कि एक अपराधी, कोई अपराधी था, अपराध सिद्ध होने के बाद उसे क्या क्या यातनाएं मिली, जेल गया क्या, तो ये आप कैसे आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, ये आप अपने आस पड़ोस अपने अनुभव के अनुसार आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। तो अनौपचारिक शिक्षा का उदाहरण क्या है बच्चों? अनौपचारिक शिक्षा के अंतर्गत चिड़ियाघर, आस पड़ोस, समाज तथा वातावरण, मित्र मंडली, वाह वाह वाह, मित्र मंडली, खेल, सामूहिक कार्यक्रम सम्मिलित होते हैं।
अब मैं यहाँ पे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। यहाँ पे एक शब्द लिखा है खेल, और ये बहुत ही अच्छा शब्द मुझे अभी ध्यान में आया। आप में से कितने लोग हैं जो क्रिकेट खेलते हैं और क्रिकेट के रूल्स को आपने किताबों में पढ़ा है? जैसे पता है एक ओवर में छः बॉल फेंकी जाती है, ठीक है, स्टंप में लगने के बाद वो विकेट गिर जाता है। आपने इस नियम को कब जाके आईसीसी के वेबसाइट से पढ़ा था? कभी पढ़ा था? नहीं, आपने खेलते खेलते सीख लिया, तो आपने वहाँ से शिक्षा प्राप्त की है। इसको हम क्या कहते हैं दोस्तों? इसको कहते हैं अनौपचारिक। यहाँ पे कोई निश्चित स्थान नहीं होता, आप कहीं से भी सीख सकते हैं, किसी से भी सीख सकते हैं, ठीक है। इसी प्रकार के हम बहुत सारी शिक्षाएं ग्रहण करते हैं। जैसे मोबाइल चलाना आपने कहाँ सीखा? क्या आप मोबाइल के साथ वो जो हमें बुक मिलता है आपने वो बुक पढ़ के सीखा? नहीं, आपने अपने अनुभव से सीख लिया, देख के सीख लिया, अपने मित्र को से देख लिया, अपने भाई बहन दोस्त घर परिवार के लोगों को चलाते हुए सीख लिया। तो इस प्रकार की जो सीख मिलती है, इस प्रकार की जो शिक्षा मिलती है, हम उसे क्या कहते हैं? अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आ गई। तो आपने औपचारिक और अनौपचारिक तो देख लिया। एक और शब्द आता है बच्चों, निरौपचारिक। निरौपचारिक को भी देख लीजिए, उसके बाद हम विशेषताओं पर चलेंगे, ठीक है। निरौपचारिक क्या होता है? देखिए निरौपचारिक शिक्षा क्या होता है, ये ना औपचारिक और अनौपचारिक के बीच की कड़ी होती है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें देखिए निरौपचारिक शिक्षा औपचारिक शिक्षा और अनौपचारिक शिक्षा के बीच की शिक्षा प्रणाली होती है। इसमें होता क्या है कि इन दोनों से मिला जुला होता है। जैसे कि निरौपचारिक शिक्षा में न तो औपचारिक शिक्षा की तरफ विभिन्न प्रकार के बंधन होते हैं, न की तरह खुले। ये देखिए, अब जैसे हमने देखा इसमें आपका पाठ्यक्रम, शिक्षा का उद्देश्य, शिक्षण विधि, शिक्षण समिति आदि निश्चित होते हैं। मतलब आपका पाठ्यक्रम भी निश्चित रहेगा, उद्देश्य भी निश्चित रहेगा, शिक्षण विधि समय भी निश्चित रहेगा, लेकिन आप कहाँ से पढ़ेंगे, शिक्षा देने वाले व्यक्ति निर्धारित नहीं होते। मैं इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे क्या लिखा है। निरौपचारिक शिक्षा का सर्वश्रेष्ठ एग्जाम्पल क्या है? दूरस्थ शिक्षा, मतलब डिस्टेंस लर्निंग। डिस्टेंस लर्निंग में आपको दो साल में b.Ed कंप्लीट करना है, लेकिन आपको ज़रूरी नहीं है कि आप कॉलेज जाके पढ़ेंगे। आप स्वयं से किताब लीजिए, स्वयं से अध्ययन के पढ़िए, ट्यूशन पढ़िए, लाइब्रेरी में जाके पढ़िए, कहीं से पढ़िए, लेकिन आपको दो साल में कंप्लीट करना है। बीए बीए आपको तीन साल में, अब तो बीएससी चार साल का हो गया, इसको आपको कंप्लीट करना है। डिस्टेंस लर्निंग इसका बेस्ट एग्जाम्पल होता है, जिसको हम दूरस्थ शिक्षा कहते हैं। यहाँ पे चीज़ें समझ में आ गई। यहाँ पे निरौपचारिक में आपका पाठ्यक्रम तो भाई आपको b.Ed का पाठ्यक्रम तो श्योर है कि आपको ये ये चीज़ें पढ़नी है। ठीक उसी प्रकार से शिक्षा का उद्देश्य भी, शिक्षण विधियाँ भी और शिक्षा का समय भी कि आपको b.Ed दो साल में ही करना है, लेकिन आपको शिक्षा देने वाले व्यक्ति निर्धारित नहीं होते हैं, जो अनौपचारिक शिक्षा के गुण दर्शाते हैं। समझ में आ गया बच्चों? चलिए बहुत अच्छा समझ में आ गया। थोड़ा सा उदाहरण और देख लेते हैं।
दूरस्थ शिक्षा के समय पाठ्यक्रम, शिक्षण विधि इत्यादि निर्धारित होते हैं, लेकिन बालक कहीं भी रहकर किसी भी स्थान का उपयोग करके पढ़ाई को पूरा कर सकता है। यह जरूरी नहीं कि वो उसी कॉलेज में शिक्षा ग्रहण करे। तो उम्मीद है बच्चों समझ में आ गया। अब औपचारिक और निरौपचारिक समझ गए होंगे ना, तो अब आइए थोड़ा सा देख लेते हैं, बहुत आसान है। हालांकि इसकी देखने की बहुत जरूरी नहीं है, इसकी विशेषताएं देख लेते हैं, बाकी आप खुद से लिख सकते हैं। जैसे औपचारिक शिक्षा की विशेषता, औपचारिक शिक्षा मतलब वहाँ पर जहाँ पर सब चीज़ें निश्चित हो, पढ़ने वाला, पढ़ाने वाला स्थान सब निश्चित हो, उसको औपचारिक। या ये क्लासरूम में होती है, बिल्कुल क्लासरूम में होती है। औपचारिक शिक्षा व्यवस्था में अध्यापक और विद्यार्थी कक्षा में सामने सामने होते हैं, बिल्कुल होते हैं। इनका शिक्षा का उद्देश्य निश्चित होता है, बिल्कुल होता है। समय निश्चित होता है, बिल्कुल निश्चित होता है। पाठ्यक्रम निश्चित होता है, बिल्कुल निश्चित होता है। एक, एक ही जगह पे दी जाती है, उसी को विद्यालय कहते हैं। औपचारिक शिक्षा एक निश्चित लोगों द्वारा दी जाती है, शिक्षक कहते हैं। समझ में आ गया? मतलब एक निश्चित समय, निश्चित उद्देश्य, निश्चित पाठ्यक्रम, निश्चित व्यक्ति और निश्चित जगह विद्यालय में दी जाती है, उसको औपचारिक। ये इसकी विशेषताएं हो गई बच्चों। ठीक उसी प्रकार से अनौपचारिक में क्या बच्चों, अनौपचारिक में कुछ चीज़ निश्चित नहीं होता। तो यहाँ पे देखिए ये मुक्त शिक्षा प्रणाली है, मतलब आप कहीं भी सीख सकते हैं। और यहाँ पे सौ भाग सौ के सौ मतलब खुद के अनुभव से, सेल्फ एक्सपीरियंस से हम सीखते हैं। समय निश्चित नहीं होता, ठीक है। को, कोई बच्चा क्रिकेट खेलना पहले सीख जाता है, कोई बाद में सीख जाता है। सही साइकिल चलाना, साइकिल चलाना आप किसी से सीख सकते हैं। तो इस प्रकार की शिक्षा क्या होता है, अनौपचारिक शिक्षा है। कोई निर्धारित स्थान नहीं होता, कोई निर्धारित समय नहीं होता, ठीक है बच्चों। इस प्रकार शिक्षा बालक की किसी भी चीज़ से सीख सकते हैं, अर्थात सिखाने वाला कोई भी हो सकता है। अनौपचारिक शिक्षा देने से पहले शिक्षा प्राप्ति का कोई उद्देश्य नहीं होता, ठीक है। तो इस प्रकार का अनौपचारिक। निरौपचारिक की विशेषताएं देख लेते हैं बच्चों। निरौपचारिक शिक्षा गुण, इसमें देखिए, इसमें कुछ चीज़ें आपके औपचारिक और कुछ चीज़ें अनौपचारिक के मिलते जुलते होंगे, ये बीच की कड़ी है। निरौपचारिक शिक्षा का मतलब पाठ्यक्रम, समय सारणी, उद्देश्य इत्यादि निर्धारित होते हैं। इसमें क्या है, शिक्षा प्राप्त करने का स्थान कोई भी हो सकता है, किसी भी जगह, यह स्थान निर्धारित नहीं होता। इसी प्रकार शिक्षा प्रणाली में बालक किसी भी चीज़ों की सहायता से अपनी शिक्षा को पूरा कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। चलिए बहुत से, अतः हम कह सकते हैं कि निरौपचारिक शिक्षा क्या है भैया, औपचारिक और अनौपचारिक के बीच की शिक्षा है। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, इस वीडियो को हम यहीं ख़त्म करेंगे, ठीक है। अब ये अब हम किसी और अन्य टॉपिक को अगली वीडियो में देखेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा बच्चों।